ये कुछ बनाना रेपब्लिक थोड़ी है मुल्क है ये देखी है अदालते दी मैं आया हूं मैंने बेल ले लिए और बेल लेने के बाद मैं वापस जाओंगा तो आपके ख्याल में मैं क्या करूंगा वही काम करूंगा जो पहले कर रहा था नहीं बेल मिलती मैं जेल चला जा एक्चुली हम उनको जानते हैं जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा है मुझे बकाइदा पाकिस्तान के इदारों ने इन्फरिमिशन दी है कि ये चोर है इन्होंने पाकिस्तान को लूटा है अच्छा इदारों ने हमें फाइलें दी कि इनको पड़ो फाइलों को ये चोर है पाकिस्तान को लूटा है जब हमें पूरा यकीन आ गया कि यह चोर है इदारे उन्हीं को वापस ले यह निए उनको आने दिया वापस चलिए अगर न्यूट्रल भी हो गए तो उनको वापस आने दिया और अब हमें यह दबाव डला जाता है कि उनके खिलाब बात भी ना करो जी सामने कुम मेरे साथ इमरान रास खान साब मौजूद हैं अभी हम अदालत से निकल कर रहे हैं और दोनों केसे में माशालला जमाना दो चुकी है इमरान भी पहले तो यह बताईएगा यह क्या हो रहा है आप पर मुकदमात धर्ज हो गए अर्शल शरीफ पर मुकदमात कर जोगे कि हो क्या रहा है कौन कर रही है यह आपके सामने है और आपको नदर आ रहा है कौन कर रहा है वैसे जो भी कर रहा है वह पाकिस्तान का भला नहीं कर रहा है और ना वह अपना भला कर रहा है यानि इससे आप लोगों को दबाएंगे इससे आपको लगता है कि आप क्या सारा जनलिजम का केरियर मेरे सामने है आप स्याचिन गए आपने मेरा ख्याल है कोई भी पाकिस्तान का ऐसा कोना नहीं छोड़ा जाम पर अपने आम्ड फोर्सिस को कवरिज दी हो फिर इमरान रियास खान के ओपर जब मुकदमा दर्ज होता तो मैं ये जुरू सोचता कि आम्ड फोर्सिस को तवरिज देने वाला आम्ड फोर्सिस के नेरेटिव को सपोर्ट करने वाला साफी उसके ओपर क्यों मुकदमा दर्ज हो गया रियासत को क्या पड़ी है मैं कल ना अपने घर में देख रहा था जो सिविनियर्ज मुझे फॉई ने दिये हुए मुक्तलिव इलाकों में जाने पर ना बहुत सारे हैं यानि वो सियाचिन स्टिक है मेरे पास उसके दोनों तरफ जो है वो एके 47 के बुलेट्स लगे हुए होते हैं बीच में वो सिया हो सकती है कोई ऐसा चक्कर हो सकता है मुझे नहीं लगता कि मेरे फौजी भाई मेरे लिए यह सोचते हैं पता नहीं मुझे नहीं लगता कि मेरे बार में वो यह सोचते हैं कोई भी दिल पे हाथ रखके मुझे खुद नहीं लगता मैं घदार हूं तो किसी और को क्या इसका मतलब कहीं ना कहीं शबाद ने मेरा घर गिराने की कोशिश की थोड़ दिन पहले इसी वज़ा से मुझे अफसोस है मैंने बड़ा लूज वर्ड इस्तमाल किया उनके लिए कुकड़ी कहें मैंने बुलाया मुझे नहीं करना चाहिए था लेकिन मैंने इस लिए किया कि यर मेरा घरा आप गिरा रहे हैं मेरे बच्चे उसमें रहते हैं और मैंने हकलाल से बनाया हुआ है और इसने पूरी कोशिश की उसको गिराने की मुझे सारी इंफर्मेशन मिल गी और मैंने इस पर प्रोटेस्ट किया अब आपका करने का ये काम तो नहीं है कभी आप F.I.E. के पाथ जाते हैं उनको कहते हैं उसको उठाओ कभी आप पुलीस को कहते हैं को फाउजदारी मुकदमा बना दो कभी आप दूर राध इलाकों में मुकदमे करके मुझे उठाने के लिए गेरा डाल लेते हैं यह इससे काम चलेगा नहीं इससे गुजार यह कुछ बनाना रेपब्लिक थोड़ी है मुल्क है यह देखिए यह है कि पीछे जो है आपके उपर जो मुकदमा बनाएं इनको प्रॉब्लम तो है ना सीरियस प्रॉब्लम है मैं क्यूंकि इसको इंपोर्टिट करता हूं और मैं एक लिमिट क्रॉस कर गया हूं इसलिए कि मैंने वो सारे सुबूत खुद देखे हैं और मैं इस बात का चश्म दू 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 पहले से मिरे पाध़ यह इतला भी यह वाले यह वाले यह वाली यह वाले अफ़िशंसी पनजाब पुलिस की नावाश्च चरीज साथ के केस में से में को नदा नहीं आ रही थाएं जा था आ दे शाहां में आ तो आधा कि मुझे बाते हैं औरिए स पहले उठाना था बाद में दर्च करना था इनको यह बात पाकिस्तान में अकिला नहीं जानता लिए जनको इस बात का पता है और उन्होंने जब मैंने उनसे मुलाकात हुई एक टेलीफून पे अच्छा मैंने गिरफतारी दे कल मुझे आरफ अमीद भटी साब ने इलियास भाई ने और कुछ हमारे लॉयर्ज ने दोस्त अधर सदीक बगरा और बाकी इन्हों ने कहा कि यार अभी क्योंके लांग मार्च की अनॉंस्मेंट हो गई है तो अब आप गिरफतारी ना दे हैं क्योंके ये दो चार दिन के लिए आपको गायब करेंगे तो इस बीच में आपका बोलना दुरूरी है आप इन्फरमिशन शेयर करते हैं लोग सुनना चाहते हैं तो देट इस वाई मैं फिर थोड़ा साइड पे हो गया और मैंने अभी आके बेल करवानी अच्छा कोई चकर नहीं है एक्चुली हम उनको जानते हैं जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा है मुझे बकाइदा पाकिस्तान के इदारों ने इन्फरमिशन दी है कि यह चोड़ें पाकिस्तान को लूटा है अच्छा इदारों ने हमें फाइलें दी कि इनको पड़ों फाइलों को यह चोर है उन्हें पाकिस्तान को लूटा है जब हमें पूरा यकीन आ गया कि यह चोर है इधारे उन्हीं को वापस ले यह उनको आने दिया वापस चले अगर न्यूट्रल भी ओ गये तो वापस आने दिया और अब हमें यह दुबाव ड़ा जाता है कि उनके हिलाभाद भी तो यह नहीं हो सकता आप आपको बटन से चलने वाले नहीं है कि आपने बटन ऊपर किया तो आफ हो गया हमारे पस जब नालीच है मैं पता है कि इसाद मी नीचे चोरी की हुए तो सवाल तो हम पूछेंगे इस टाम लग यह रहा है के पूरी नूनली की सूशल मीडिया कैमप प्रश्यत नहीं समाल ने इन्होंने किस चीज में लग गया है पता नहीं इनको मेरे घर से क्या चाहिए आजो भई मैं क्राएगा कोई और मकान ले लेता हूं वहां पर आगे नूनली के अपना दफ्तर बना ले थोड़ दिन के लिए जब तक इनके अलेक्शन कंपेंच चलती लिए वहां आके बना ले और देख ले मेरे घर के अंदर क्या है और कैसे वो बना है और मैंने हकलाल के पैसे कमाके एक एक रुपया घर के ओपर लगा के और उस घर को बनाया है मैंने अच्छा तकड़ा घर है लेकिन इस वक्त लिए मुझे जितनी इंकम दे रहा है मैंने उस दिन एक बात की थी कि मैं बार बार ये घर बना सकता हूँ अगर आखिए इतना फदल है इतना उसका करम है मालिक की बड़ी मेरबानी है राजिक भी अल्ला है अज़त भी उसके हाथ में और जिन्दगी भी उसके हाथ में ये जो मर्दी कर लें कुछ नहीं हो सकता एक आखिए सवाल ये है कि अब चुके लॉंग माज शुरू होने जा रहा है दो दिन रहे हैं और सहाफियों को भी दबाया जा रहा है वादों को दबाया जा रहा है इमरान खान का नेरेटिव ज्यादा मकबूल होगा इन कामों से या इमरान खान का नेरेटिव के कमजोर पड़ता दिखाई दे रहा आपको देखें ये पसा चलेगा 25 तारीकी सुबह अगर तो इमरान खान में और उसके लोगों में दम होगा तो वो मनवा लेंगे और अगर नहीं होगा तो फिर यह उकूमत और यह सिस्टम जैसे चल रहा है वैसे चलेगा मेरी प्रेडिक्शन यह है कि जो मुमेंटम बना हुआ है पाकिस्तान में बहुत भारी बड़ेगा रोकने वालों मुझे ऐसा लगता बहुत शुक्रिया थेंक्यू भाई धन्भी बहुत शुक्रिया थेंक्यू थेंक्यू थां इदर वेकिए थेंक्यू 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 थ आपर बिए काट आप साथा, पर बीज लोड़ी को को तो एंगाता है कि तो एंगानावाई जो प्राइडिन जो साथा, प्राइड़ कुए चुए अपर गौए अटोचल को लिए हमार प्राइड जो कि लिए में है। पनारी विडियो बाई आज झाल